Janmashtami का दिन 12 अगस्त को मनाया जा रहा है। आज हम बात करेंगे भगवान की पूजा सामग्री के बारे में, साथ ही उनके श्रृंगार के बारे में। भगवान श्री कृष्ण की पूजा सामग्री में खीरा, चौकी, पीला कपड़ा, कृष्ण भगवान के बाल स्वरूप की मूर्ति, सिंहासन, पंचामृत, गंगा जल, दूध, दही, शहद, दीपक, घी, बाती, धूप बत्ती, चंदन, अक्षत यानी कि साबुत चावल, तुलसी का पत्ता, माखन मिश्री भोग सामग्री का होना अनिवार्य होता है। श्रृंगार करने के लिए भगवान श्री कृष्ण को जन्म के बाद सबसे पहले भगवान श्री कृष्ण को नहलाना चाहिए। उसके बाद उनके वस्त्र, बांसुरी, मोरपंख, गले के लिए वैजयंती माला, मुकुट, हाथों में कंगन होने चाहिए। बाकी आप अपनी इच्छा अनुसार उनका श्रृंगार कर सकते हैं। baal gopal का जन्म होने के बाद सबसे पहले दूध, दही, घी, फिर शहद से उनका स्नान कराना चाहिए। गंगा जल से अभिषेक करना चाहिए। स्नान करने के बाद पूरे भक्ति भाव से शिशु की तरह भगवान के बाल स्वरूप को आपको नहला धुला कर तैयार करना चाहिए। जिन चीज़ों से baal gopal का स्नान हुआ हो उसे पंचामृत कहा जाता है। उस उस प्रसाद को बांटना चाहिए। फिर भगवान श्री कृष्ण के नए वस्त्र उनको पहनाने चाहिए। भगवान के जन्म के बाद गीता गाएं, कृष्ण को कृष्ण जी का पाठ करें, चंदन अक्षत लगाएं, उसके उपरांत भोग लगाएं, तुलसी का पत्ता अर्पण करें, झूला झुलाएं और भगवान श्री कृष्ण के लिए गीत गाएं। Janmashtami का मंत्र कृष्ण जन्मोत्सव के उपरांत कृष्ण की पूजा श्रृंगार करें, फिर इस मंत्र का जाप करें। श्री कृष्ण वासुदेवाय गोविंदाय नमो नमः। इस मंत्र का आप जाप करें। ये video पसंद आता है तो video को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें।